हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के हमारे इस वीडियो में। आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे कि C Language में प्रोग्राम लिखने के लिए हमें जो सॉफ्टवेयर रिक्वायर्ड होता है उसे हम कहाँ से Download करें और उसे हम कैसे इंस्टॉल करें, राइट। आप जानते होंगे कि हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो अलग-अलग आर्किटेक्चर का होता है, जैसे कोई 32 बिट का होगा, कोई 64 बिट का होगा, राइट। तो हम आ, अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के कंपैटिबल कौन सा C Language का सॉफ्टवेयर Download करें और कैसे उसको इंस्टॉल करें ताकि उसका फुल फ्लैज्ड फीचर जो है हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर अवेलेबल हो, ताकि हम उसमें आसानी से प्रोग्राम लिख पाएँ, राइट। तो देखते हैं कि कैसे हमें इसको इंस्टॉल करना होता है, कैसे इसको Download करना होता है। तो आपको, आप सभी को ये जानना ज़रूरी होगा कि इस सॉफ्टवेयर का क्या नाम है। तो C Language का जो सॉफ्टवेयर है मोस्टली वो अवेलेबल है किस नाम से, तो Turbo C नाम से, राइट। तो Turbo C नाम से। तो आपको करना क्या होगा, तो सबसे पहले आपको अपना वेब ब्राउज़र ओपन कर लेना है और उसमें सर्च करना है Turbo C download, राइट। क्या करना है, Turbo C download. तो मैं अपना वेब ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ। मैंने <clears throat> यहाँ पे अपना वेब ब्राउज़र ओपन कर लिया और यहाँ पे मैंने सर्च किया है क्या, Turbo C download, राइट। मैंने यहाँ पे लिख रखा है तो Turbo C download ये मैंने लिखा तो यहाँ पे मुझे एक वेबसाइट दिख रही है जो पहले इंडेक्स पे ही है, जिसका नाम है archive dot codeplex dot com, right. इसको, इसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा इस लिंक को, ताकि आप डायरेक्टली वहाँ से उसको ओपन कर पाएँ। तो आपको करना क्या होगा, जब इस लिंक को आप क्लिक करेंगे, इसको मैंने क्लिक कर लिया, राइट, तो हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है लिखा हुआ कि this project has moved, download latest version of turbo C plus plus. तो बस आप इस लिंक को क्या करेंगे, क्लिक कर दीजिएगा। आपने इसको क्लिक कर दिया, राइट। तो मैंने इसको क्लिक किया तो मुझे एक और विंडो दिखी जहाँ पे ये लिखा हुआ है Download, राइट। आप इस बटन को क्लिक कर दीजिएगा। इस बटन को क्लिक करते ही आपका जो C Language का सॉफ्टवेयर है वो स्टार्ट हो जाएगा डाउनलोडिंग। तो ये बस कुछ सेकंड लेता है पहले स्टार्ट होने में, और उसके बाद आपको यहाँ पे दिख रहा है Turbo C download. तो क्योंकि मैं पहले से Download कर चुका हूँ इस सॉफ्टवेयर को, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कैसे इंस्टॉल होगा, राइट। तो मैं इस सॉफ्टवेयर को की लोकेशन पे जाता हूँ। मैं यहाँ पे लोकेशन पे गया, मुझे यहाँ पे दिख रहा है Turbo C। इसको मैं, ये जिप फाइल है, मैं इसको अनजिप कर लेता हूँ। तो मैं इसको अनजिप कर लेता हूँ यहाँ पे, ये मैंने अनजिप कर लिया, राइट। तो इस फोल्डर के अंदर आ गया। अब मैं इसको ओपन किया मैंने, और फिर मुझे यहाँ पे सेटअप दिख रहा है, राइट। मुझे यहाँ पे सेटअप दिख रहा है। मैंने इसको क्या किया, डबल क्लिक किया। मैंने इस सेटअप को डबल क्लिक कर दिया। इसके बाद में अब मुझे ये डायलॉग बॉक्स दिख रहा है, यहाँ पे नेक्स्ट का बटन दिख रहा है, तो मैंने यहाँ पे नेक्स्ट बटन क्लिक कर दिया, राइट। फिर आपको यहाँ पे दो ऑप्शन दिख रहे हैं, आपको इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर देना है, I accept the terms in the licence agreement, right. क्योंकि इस, ये सॉफ्टवेयर आप यूज़ करने जा रहे हैं तो इनके टर्म को आपको क्या कर देना है, एक्सेप्ट कर लेना है। तो एक्सेप्ट कर दीजिएगा। उसके बाद में नेक्स्ट करिएगा, फिर इंस्टॉल बटन दिखेगा, इसको क्लिक कर दीजिएगा। तो इंस्टॉल कर दिया मैंने, तो बस फिर लास्ट में आपको यहाँ पे फिनिश दिखेगा, आप इसको फिनिश कर दीजिएगा। तो जो Turbo C का सॉफ्टवेयर है वो आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो चुका होगा। अब आपको क्या करना है, अब आप उस सॉफ्टवेयर को ओपन करना चाहते हैं तो ये आपको आइकन दिखेगा एम एस डॉस ये सी करके Turbo C करके बना हुआ है। तो बस आप इसको डबल क्लिक करिएगा और आप यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। इस पर क्लिक किया मैंने तो यहाँ पे देखिएगा आप ये Turbo C की जो विंडो है वो आ गई। अब आप आसानी से यहाँ पे प्रोग्राम अपने लिख सकते हैं, राइट। तो बस आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you, thank you so much.